हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सभी लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। सो दोस्तों, इस वीडियो में भी हम लोग बात करने वाले एक ऐसे कंपनी के बारे में जहां पे आप लोगों ने ALERT रहना चाहिए। यस दोस्तों, ये एक ऐसी कंपनी जो कि अभी के फिलहाल के करंट स्टेटस में यहाँ पे परफॉर्मेंस ज़रूर दे रही है, बट फ्यूचर में अगर मैं बात करूँ तो मतलब ये कभी भी लुढ़क सकती है। डेंजरस यहाँ पे कंपनी लग रही है, मतलब आपका पैसा भी यहाँ पे डूब सकता है, ऐसा मुझे लगता है। मुझे कोई कंपनी को कोई डिफेम नहीं करना है, बट हम लोग स्टॉक मार्केट के हिसाब से मैं अपनी स्टडी आप लोगों के यहाँ पे सामने रख रहा हूँ। एंड अकॉर्डिंग टू मी मुझे ऐसा लगता है कि इस कंपनी में पैसा लगाना बहुत ही डेंजरस यहाँ पे साबित हो सकता है। तो चलिए दोस्तों, इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं, बट उससे पहले जरूर कहना चाहूँगा, किसी ने फर्स्ट टाइम विजिट किया चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को हिट कर लेना। सो ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो आप लोगों को देखने के लिए मिल जाएंगे। Free Stock Market Classes को भी फॉलो कर सकते हैं, लिंक ऊपर आई बटन पे, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। सो दोस्तों, आप सभी लोगों को पता है कल के दिन मैंने एक वीडियो बनाया था जहाँ पे आप लोगों को मैंने बताया कि एक ऐसी कंपनी जो कि अभी बेची जाने वाली है, सब कुछ यहाँ पे जीरो होने वाला है। सो बहुत सारे लोगों ने रिक्वेस्ट भी किया था, सर ऐसे ही डेंजरस कंपनी बताया जाए जहाँ पे अगर हम लोग बात करें मतलब उनकी बैलेंस शीट अच्छी होती है कंपनी के, कभी कभी रिजल्ट भी अच्छे आ जाते हैं, बट स्टिल वहाँ पे मतलब एक डेंजर का साइन होता है। सो इस कंपनी के बारे में भी अगर बात करूँ तो मीडिया में भी अगर बात करें तो इस कंपनी के बारे में बहुत बार दिखाया जाता है, बट पर्सनली मुझे ऐसा लगता है कि रिटेल इन्वेस्टर ने इस कंपनी से दूर रहना चाहिए। वीडियो की शुरुआत में ही कहना चाहूँगा दोस्तों साफ शब्दों में कि मुझे पता है अभी बहुत सारे लोग अच्छी तरीके से मार्केट को समझने लगे हैं, तो शायद से आप लोगों को लगेगा अरे सर हम इसमें थोड़ी ना निवेश करेंगे, बट दोस्तों मैं हमेशा जो आपको डेटा दिखाता हूँ कि शेयर होल्डिंग पैटर्न, वहाँ पे आप देख सकते हो कि कितने पब्लिक इन्वेस्टर इसमें लगातार, पब्लिक मतलब रिटेल इन्वेस्टर लगातार यहाँ पे बाइंग करते ही रहते हैं। तो इसीलिए इस तरीके की वीडियोस बनना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है एंड रिटेल इन्वेस्टर तक पहुँचना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, वरना वहाँ पे हम कह सकते हैं कि ऑपरेटर रिटेल इन्वेस्टर का शिकार यहाँ पे करते रहेंगे। सो दोस्तों, अभी हम लोग आ चुके हैं कंपनी के बैलेंस शीट के ऊपर, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आप देख लेना कंपनी की बैलेंस शीट दस हज़ार करोड़ के रिजर्व है। चलिए ठीक है, दस हज़ार करोड़ के रिजर्व कोई खराब रिजर्व नहीं होते। सो कंपनी के रिजर्व बिल्कुल ठीक ठाक है, राइट। कभी कभी जैसे मैंने लास्ट वीडियो में भी बताया था कि माइनस में रिजर्व रहेंगे, चलो हम लोग ALERT हो जाते हैं कि यहाँ पे कुछ गड़बड़ है, सब कुछ ठीक है। कर्जे की बात करें तो पहले साढ़े चार हज़ार करोड़ का कर्जा, देन चार हज़ार हंड्रेड मतलब चार सौ रुपया कर्जा और कम कर लिया, करोड़ की मैं बात करूँ। उसके बाद वापस लगभग पाँच सौ से छः सौ करोड़ कर्जा कम किया, मतलब अभी लगभग साढ़े तीन हज़ार करोड़ से भी कम का कर्जा, मतलब कंपनी लगातार कर्जा यहाँ पे कम कर रही है। सो अच्छा लगता है कि बैलेंस शीट में रिजर्व्स भी दस हज़ार करोड़ के, कंपनी लगातार कर्जे अपने घटा रही है। सो ये कोई ऐसी कंपनी की बैलेंस शीट नहीं कि लग रहा है कि कोई ख़राब कंपनी है, बट कुछ पैरामीटर्स मैं आपको ज़रूर दिखाऊंगा। उसी के साथ साथ अगर हम लोग बात करें कंपनी के पास पहले 58, आई होप 58 ही है, नहीं 585, चलो कोई बात नहीं, 585, 271, 250, मतलब कंपनी के पास अभी भी 250 करोड़ की कैश भी है। सो अगर मैं बैलेंस शीट की बात करूँ, रिजर्व पॉजिटिव है, कंपनी के लोन लॉन्ग टर्म बोरिंग लगातार नीचे गिरावट में देखने को मिल रहा है, कैश एंड कैश इक्विवेलेंट भी लगभग 250 करोड़ का है। शॉर्ट टर्म बोरिंग मिस हो गया शायद से मेरे से, तो एक बार देख लेता हूँ शॉर्ट टर्म बोरिंग यहाँ पे, चलिए कोई बात नहीं, इतनी इंपॉर्टेंट बात नहीं है। चलो ये देखिए, ये भी 700 करोड़ के आसपास का है, लॉन्ग टर्म ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहता है। तो हम लोगों ने ओवरऑल बैलेंस शीट को अगर देख लिया तो इतना हम लोग कह सकते हैं कि ठीक ठाक ही बैलेंस शीट यहाँ पे नज़र आ रही है।
देन दोस्तों अभी हम लोग आ चुके हैं कंपनी के सबसे इंपॉर्टेंट पैरामीटर के ऊपर। रेवेन्यू की पहली बात कर लेते हैं। ये देखिए, ये है कंपनी के रेवेन्यू, मतलब मैं आपको दिखाना चाहूँगा दिसंबर 19 से लेकर दिसंबर 20, मतलब इस वक्त का ही रेवेन्यू, पिछले क्वार्टर की बात करें तो कंपनी का रेवेन्यू कितना है, 3831 करोड़ का रेवेन्यू है। ठीक है, रेवेन्यू कोई बड़ी बात नहीं होती है, प्रॉफिट मेन बात होती है। तो आप देख सकते हो पिछले क्वार्टर में कंपनी 250 करोड़ के लॉस में थी, जो कि इस वक्त के क्वार्टर में, दिसंबर के क्वार्टर में 427, आप देख सकते हैं यहाँ पे 427 करोड़ के यहाँ पे प्रॉफिट में हम लोग को देखने को मिल चुकी है। सो बहुत ही ज़बरदस्त जंप आप लोगों को यहाँ पे देखने को मिल रहा है। बट अगेन कहना चाहूँगा दोस्तों, ये जो प्रॉफिट हम लोगों को यहाँ पे देखने को मिलता है, ये जो नेट प्रॉफिट रहता है 427 बताया जा रहा है, तो हमेशा मैं आप लोगों को इंसिस्ट करूंगा कि जो भी कंपनी रहती है डायरेक्टली ऐसा प्रॉफिट देख के आप लोगों ने जंप नहीं करना है, क्योंकि कभी-कभी एक्सेप्शनल आइटम के भी एडजस्टमेंट होते हैं, राइट। तो डीपली हम लोगों ने यहाँ पे चीज़ों को चेक करना होता है। तो आप लोगों ने भी ज़रूर इस कंपनी के बारे में नेट प्रॉफिट इतना ज़बरदस्त जंप कैसे किया उसकी भी स्टडी यहाँ पे ज़रूर करनी चाहिए। देन दोस्तों अभी हम लोग आ चुके हैं मेन पैरामीटर के ऊपर, जहाँ पे अगर हम लोग देखेंगे कि कंपनी इतना अच्छा परफॉर्मेंस कर रही है तो कंपनी के प्रमोटर जो पहले 35 क्या 40% के ऊपर थे, बाद में उनके 35% के भी नीचे हो गए होल्डिंग, देन 14.7, देन 14.69, देन मात्र 4% के आसपास, 5% के आसपास आप देख सकते हो। अगर ये कंपनी इतना ही अच्छी कर रही है तो प्रमोटर क्यों भाग रहे हैं यहाँ से? तो आप लोग देख सकते हैं, देखिए प्रमोटर का होल्डिंग कम होना स्लाइटली 1-2% चल जाता है, कोई बड़ी बात नहीं है, बट ये 34% से डायरेक्ट 4% मतलब 30% की हम कह सकते हैं उन्होंने शेयर होल्डिंग अपनी बेच दी, राइट। एंड यहाँ पे भी अगर आप देखो कि जितना बचा है उसमें भी बैंक के पास मतलब गिरवी रखा हुआ है 95%, मात्र 5% शेयर उनके पास है। सो, ऐसे कंपनी में पैसा लगाना बहुत ही ज़्यादा रिस्की होता है। बैलेंस शीट आप लोगों ने देख ली, कोई दिक्कत नहीं, कंपनी का प्रॉफिट रेवेन्यू भी देख लिया रिसेंटली, कोई दिक्कत की बात ऐसी नज़र नहीं आती है। बट ये डेटा हम लोगों को बताता है कि आगे जाके इस कंपनी में कभी भी यहाँ पे गड़बड़ हो सकती है, ऐसा मुझे लगता है, मैं स्टडी के हिसाब से बोल रहा हूँ, जो चार्ट पैटर्न है, डेटा है उसके हिसाब से। सो फॉरेन इन्वेस्टर आप देख सकते हो 15% से कैसे नीचे धीमे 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 करके उन्होंने भी यहाँ पे एग्जिट ले लिए 3.79%। डीआईएस की बात कर लेते हैं तो आप देख सकते हैं डीआईएस ने भी यहाँ पे अब लगभग 9 से 10% की होल्डिंग रखी है। पब्लिक की बात करें, ये तो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, 42% था पूरा प्रमोटर यहाँ से जो था पहले 34 से 4 हो गया, एंड पब्लिक 42 मतलब 40 का डबल 80 हो गया एक साल के अंदर। मतलब आप अंदाज़ा लगा सकते हो इतना भयंकर स्पीड में कोई अच्छी कंपनी में कभी भी public share holder, retail investor आपको देखने को ही नहीं मिलेंगे, राइट। क्योंकि प्रमोटर उतने शेयर देंगे भी नहीं आपको, बहुत ही लिमिटेड देते हैं, एंड उसमें अगर ऐसी जंप देखने को नहीं मिलेगी। ये सिर्फ और सिर्फ ऐसे ही कंपनी में हो जाता है जहाँ पे उस कंपनी का भवितव्य खतरे में है। अगर मेरी कंपनी है, ये जो कंपनी मैं आपको दिखा रहा हूँ फॉर एग्जाम्पल ये मेरी कंपनी है, मैं थोड़ी ना एग्जिट करूँगा अगर मुझे पता है फ्यूचर में अच्छा करेगी काम। सो, मुझे अगर निकलना है तो ऑब्वियसली पब्लिक है, उनको ये शेयर थमा दो और निकल जाओ। तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हो 42% ऐसा क्या इस कंपनी में है जाके 42 का 62, 62, 65, 78, 81, क्या पता आगे आने वाले नेक्स्ट क्वार्टर में ये अपडेट हो जाए तो 85 रहेगा। तो ऐसे कंपनी में बिल्कुल नहीं पड़ना है, संभल कर रहना है। एंड यही जो मैं आपको बोलता हूँ ना, ऐसे वीडियोस मुझे बनाने पड़ते हैं। 81% मतलब आप अंदाज़ा लगाओ एंड अगेन कहना चाहूँगा ये 81% में कोई यहाँ पे जो रहते हैं ना, ये सब कुछ कौन है, रिटेल इन्वेस्टर है। फॉरेन इन्वेस्टर, म्यूचुअल फंड मैंने अभी आप लोगों को दिखा दिए। सो ये सब पब्लिक शेयर होल्डर रहते हैं, उनको यहाँ पे मैसेजेस के थ्रू बताया जाता है ये शेयर में एंट्री करो, लालच के चक्कर में वो एंट्री कर लेते हैं एंड यहाँ पे इंतजार करते रहते हैं। सो दोस्तों ऐसे कंपनी से बच के रहना है, इसलिए कहता हूँ कि ये सारे पैरामीटर्स देखने पड़ते हैं। बैलेंस शीट भी कभी-कभी अच्छी नज़र आती है, कंपनी के रिसेंटली नंबर भी अच्छे नज़र आते हैं, बट ये डेटा भी हम लोग को बताता है कि चौकन्ना रह जाओ, राइट। इतने सारे स्टॉक्स है मार्केट में जहाँ पे आप लोगों को हर एक पैरामीटर अच्छी तरीके से, मतलब बोलते हैं ना, पॉजिटिव वाला पैरामीटर वाले स्टॉक्स मिल जाएंगे, जहाँ पे इतने बड़े डाउट्स है, क्वेश्चन मार्क है, ऐसे कंपनी में जाने का ही नहीं। चाहे वो कल शेयर आज तीस रुपये का है, कल तीन सौ का हो गया तो भी चलेगा, आपकी जो स्टडी है उसको रिस्पेक्ट आप लोगों ने हमेशा करनी होती है। सो ये कंपनी में आप लोग देख सकते हो कि पब्लिक को डबल शेयर हाथ में थमाया गया है, मतलब आगे जाके चांसेस बहुत ज़्यादा है इस कंपनी के कि ये शेयर प्राइस हम लोग को धीमे धीमे करके नीचे जाते हुए देखने को भी मिल सकता है। दोस्तों बात करें कंपनी के रिसेंटली परफॉर्मेंस की 4 मार्च को, तो ये देखिए 40% की डिलीवरीज, इतनी भारी डिलीवरीज, इसमें पब्लिक भी रहेंगे एंड उसमें ऑपरेटर भी रहेंगे, राइट। तो ही तो हम लोग को ज़्यादा डिलीवरीज देखने को यहाँ पे मिल जाती है। मैं कौन सी कंपनी की बात कर रहा हूँ, यहाँ पे मैं बात कर रहा हूँ आर इंफ्रा, या दोस्तों Reliance इंफ्रा। ये एक ऐसी कंपनी है जो कि इंफ्रास्ट्रक्चर के न्यूज़ के कारण हम लोग को ज़बरदस्त तेज़ होती हुई देखने को मिली थी। अगर हम लोग देखेंगे ये लगभग साढ़े आठ रुपये के आसपास आई थी एंड आज के दिन ये लगभग 32 के रेंज पे यहाँ पे चल रही है। मतलब अगर 8 के मल्टीपल्स में अगर हम लोग बात करें, मतलब 4 गुना हम लोग को इसने यहाँ पे प्रॉफिट कमा के दिया है निचले लेवल से, ऐसा हम लोग बोल सकते हैं। ऑन पेपर सुनने के लिए बहुत ही अच्छा लगता है, बट हकीकत में अगर देखा जाए तो कंपनी का परफॉर्मेंस बहुत ही ख़राब यहाँ पे चल रहा है। अगर हम लोग बात करें तो यहाँ पे ये भी डेटा आप देख सकते हैं, 2018 के बाद कंपनी ने डिविडेंड देना ही बंद किया है, 2019 हो 2020 हो, ये 2 साल की अगर मैं बात करूँ तो। एंड प्रमोटर भी यहाँ पे धीमे धीमे करके निकल रहे हैं। सो ऐसे कंपनी से मुझे लगता है कि आप लोगों ने दूरी बना के यहाँ पे ज़रूर रखनी चाहिए, बाकी आपकी मर्जी। आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं थर्टी टू रुपी का ये शेयर हम लोग को देखने को मिल रहा है Reliance इंफ्रा। आप देख सकते हैं Reliance इंफ्रास्ट्रक्चर, इंफ्रा से रिलेटेड कुछ अच्छे न्यूज़ आई थे, तो इसीलिए ये कंपनी में हम लोग को जंप देखने को मिल रही है। बट अगर आप लोग लॉन्ग टर्म का चार्ट पैटर्न देखोगे तो बिल्कुल भी इस कंपनी में दम नहीं। ढाई हज़ार का शेयर था जो कि अब बत्तीस रुपये पे चल रहा है, राइट। आप लोगे ढाई हज़ार का सेलफोन बत्तीस रुपये में, कुछ तो गड़बड़ रहेगा, राइट। तो ऐसे ही ये स्टॉक के बारे में है। एंड अगेन कहना चाहूँगा दोस्तों, आप शायद से अभी मार्केट में अच्छी तरीके से यहाँ पे मतलब, अ, मार्केट के खिलाड़ी यहाँ पे बन चुके हैं, एटलीस्ट आपको अभी सारी चीज़ें समझ में आ रही है। बट जो लोग बिल्कुल नए हैं उनके लिए ये सारी चीज़ें बहुत ज़्यादा मायने रखती है, क्योंकि मीडिया में ऐसे स्टॉक को हाइप किया जाता है, आप लोगों ने भी देखा होगा, राइट। क्योंकि ऑपरेटर पंप करेंगे तो डंप करने के लिए पब्लिक भी तो चाहिए, तो उसके लिए पब्लिक को यहाँ पे इस तरीके से इस्तेमाल किया जाता है। एंड आप खुद देख सकते हो कि पब्लिक शेयर होल्डिंग 40 से 80% इतना हायर लेवल पे लेके जाना ये कैसे पॉसिबल होता है, तो इसी वजह से ये सारी चीज़ें पॉसिबल होती है। सो अगर मैं आपकी जगह पे रहूँगा तो मैं इतना ही कहना चाहूँगा कि कंपनी के रिसेंटली प्रॉफिट तो अच्छे हैं, रेवेन्यू सब कुछ अच्छा हम लोग को देखने को मिला, बट स्टिल इस कंपनी से मैं दूर रहना ही पसंद करूँगा। भवितव्य इस कंपनी का बहुत ज़्यादा खतरे में, ऐसा मुझे यहाँ पे लगता है। खुद प्रमोटर यहाँ पे एग्जिट हो चुके हैं, पिछले दो साल से कोई डिविडेंड भी नहीं है। तो आने वाले इसमें अगर मैं बात करूँ, चार्ट पैटर्न तो क्लियर बता देता है, वो सेवन पैरामीटर्स आप लोगों के लिए वरदान ही है। जिसने वो सेवन पैरामीटर्स बहुत ही अच्छे से फॉलो किए वो ऐसे कंपनी में अटकेगा ही नहीं। लालच हो जाता है कि अरे न्यूज़ आ रही है, आठ रुपये का बत्तीस रुपये का हो गया स्टॉक, शायद से हम लोगों ने गलती नहीं की, बट मैंने क्या कहा है आप लोगों को, वो सेवन पैरामीटर्स नहीं फॉलो होते तो छोड़ दीजिए उस स्टॉक को, क्योंकि वो आगे फ्यूचर में आप लोगों को कभी ना कभी धोखा दे देगा। सो, अगर आप लोग नए हो मार्केट में तो सेवन पैरामीटर्स कौन से, तो ऊपर आई बटन पे लिंक मिल जाएगी आप लोगों को, जरूर उस वीडियो को देख लेना, राइट। जो मेरा दूसरा चैनल है उस पर आप लोगों को वो मिल जाएंगे। सो अगेन कहना चाहूँगा, Reliance इंफ्रास्ट्रक्चर, इंफ्रा से रिलेटेड कुछ पॉजिटिव न्यूज़ हम लोगों को देखने को मिली थी, सरकार इंफ्रा को मदद करे, इसके चलते में ये भी स्टॉक हम लोग को भागते हुए देखने को मिला है। बहुत ही मुश्किल लगता है इस स्टॉक का आगे बढ़ना। देखिए तीस का पचास होना, इसको मैं प्रॉफिट नहीं मानता हूँ। अगर वो कंपनी फंडामेंटल स्ट्रांग रहेगी तो वो तीस का चालीस भी हो गया तो भी अच्छी बात है, राइट। बट अगर ती, जो कंपनी फंडामेंटल स्ट्रांग ही नहीं है एंड वो तीस का पचास होती है तो वहाँ पे मैं ज़रूर कह सकता हूँ कि ऐसे कंपनी में आप लोगों ने नहीं लगाना चाहिए पैसा, क्योंकि वो तीस का पचास हो गई है विदाउट एनी फंडामेंटल्स। सो वो पचास का पाँच रुपये होने के लिए भी कभी भी टाइम नहीं लेगी, मतलब फटाक से वो नीचे आएगी। एंड ये लंबा चार्ट पैटर्न ये उसी का एग्जाम्पल है, आप देख सकते हो डायरेक्टली बत्तीस रुपये पे नहीं है, बीच बीच में देखे कैसे यहाँ पे जंप करके रिटेल इन्वेस्टर को अटकाया गया है। सो, इतना ही कहना चाहूँगा कि मुझे ऐसा लगता है कि आप लोगों ने इस कंपनी से सावधान रहना चाहिए, और मैं ज़रूर कोशिश करूंगा इसी टाइप के अलग-अलग और भी वीडियोस लाने के लिए कि कौन से कंपनी से आप लोगों ने कैसे बचना चाहिए। पैरामीटर्स बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, राइट। तो ऐसे ही वीडियोस यहाँ पे चलते रहेंगे। सो, मुझे ऐसा लगता है कि आप लोगों को ये सारी बातें पता चल गई होगी, तो ज़रूर इस वीडियो को लाइक एंड शेयर कर देना। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video. तब तक के लिए बाय बाय।